हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं malpua बनाने की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही आसान बनाना रहता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देख सकते हैं कितना अच्छा बैलून की तरह ये फूला फूला इस तरह से बनेगा और बहुत ही अच्छा बनेगा। बहुत ही सॉफ्ट है, देख पा रहे होंगे, देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। तो एक कटोरी से हम मेज़रमेंट कर रहे हैं, मैदा हमने लिया है एक कटोरी, हाफ़ कटोरी हम ले रहे हैं सूजी और हाफ़ कटोरी हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो सभी को ऐसे मिक्स करेंगे चम्मच से। अब आप विस्कर से भी मिक्स कर सकते हैं। तो इस तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें गर्म दूध डालेंगे। गुनगुना दूध होना चाहिए, ठंडा दूध नहीं डालेंगे। तो ये malpua जो हम बना रहे हैं तो दूध से ही बनाएंगे। तो इस तरह से काफ़ी गर्म है ये दूध, तो इस तरह से हम डाल रहे हैं। एक कटोरी अभी हमने लिया हुआ है और जितना ज़रूरत पड़ेगा फिर हम बाद में ले लेंगे। तो इस तरह से डाल करके अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गुठली इसमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा डालते हुए अच्छी तरह से मिक्स करें। घोल तैयार करना है इसको। तो ऐसे गर्म दूध अगर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा ये फूला फूला बनेगा, सॉफ्ट बनेगा। तो इस तरह से हमने पूरा एक कटोरी डाल दिया है। तो अभी काफ़ी ठीक लग रहा है। तो और हम लेंगे हाफ कटोरी। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालते हुए अच्छी तरह से बैटर हम तैयार कर लेते हैं, देख रहे हैं। और इसमें गुठली हल्का दिख रहा है। और इस तरह से ऐसे मिक्स करते हुए अगर पूरा बैटर हम तैयार करेंगे तो इसमें गुठली बिल्कुल नहीं होगा। अगर एक बार में हम डाल देंगे तो गुठली जैसा बन जाएगा। तो ऐसे एक बार में बिल्कुल ना डालें, ऐसे मिक्स करते हुए अब डालें। हाथ से भी इसको मिक्स कर सकते हैं, लेकिन गर्म है तो हाथ जलने का भी चांस रहता है। तो इस तरह से हम चम्मच से ही कर रहे हैं, हाथ इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हल्का सा थिक लग रहा है और इसमें हम डाल देते हैं। और इस तरह से देख पा रहे होंगे बिल्कुल भी बैटर हमारा अच्छा बना है। थोड़ा सा और हम दूध मिलाएंगे। पूरा दूध हमारा वन एंड हाफ कटोरी इसमें लगा है। तो देख पा रहे होंगे बहुत अच्छा हमारा ये malpua बनाने के लिए रेडी है। तो इसको हम आधे घंटे के लिए रेस्ट देंगे। तो इस तरह से ढककर हम छोड़ देंगे। बैटर बिल्कुल परफेक्ट है और 10 मिनट के बाद भी आप बना सकते हैं, लेकिन कम से कम अगर टाइम हो तो आप आधा घंटा या एक घंटा इसको ज़रूर रेस्ट दें। सूजी है, थोड़ा फूलता है, अच्छा रहता है। तो इस तरह से ये हमारा बैटर रेडी हो चुका है। आधे घंटे के बाद मिलते हैं। आधे घंटे के बाद आपको हम दिखा रहे हैं। ऑयल हमने गरम कर लिया है और थोड़ा सा चेक करने के लिए इसमें हम डालेंगे बैटर को। और ये डालने के बाद दिख रहा है कि ऑयल गरम है, ये ऊपर की तरफ आ रहा है, देख सकते हैं। तो अब बिल्कुल परफेक्ट है। और इस तरह से चम्मच से हम बैटर को छोटा-छोटा या बड़ा-बड़ा बना लेंगे। तो ऐसे मीडियम साइज़ का हम बना रहे हैं और थोड़ी देर में ये अपने आप फूल जाएगा। देख सकते हैं कितना अच्छा फूल चुका है। और ऐसे आप इस तरह से पलट लें फूलने के बाद।
तो इस तरह से दोनों तरफ से हम इसको अलट पलट कर सेक लेंगे और बहुत ही अच्छा हमारा ये malpua बना हुआ है। देख रहे हैं सभी malpua ऐसे ही बनेंगे, मेरे तरीके से बनाएंगे तो, और परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ हमने इसे बनाया है, बहुत टेस्टी बना है। तो इस तरह से अब हम इसको निकाल लेते हैं और सभी मालपुए को इसी तरह से हम बना लेते हैं। Malpua आप चाहें तो आटा से बना सकते हैं, लेकिन हमने इसमें मैदा का यूज किया है, वो आपकी चॉइस है, लेकिन मेज़रमेंट बिल्कुल इसी तरह से होना चाहिए। तो इस तरह से ये दूसरा बैटर हमने इस तरह से बनाया और ये भी बहुत अच्छा ये बन चुका है। तो ऐसे ही सभी को बना लेते हैं। इसे आप चटनी के साथ सर्व करें या फिर छोले के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगता है। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल Tara Noor cooking को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा ये malpua बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है और ये बहुत ही पतला है और अच्छा भी है, खाने में भी बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है, ज़्यादा मीठा भी नहीं है और ज़्यादा फीका भी नहीं है, बहुत अच्छा है। तो बिल्कुल इसी तरह से बनाइए और खाइए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा हमारा ये बनाने का तरीका। देख रहे हैं हम अंदर से भी आपको दिखा रहे हैं कितना अच्छा बना है।